Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं default access modifier, right. Previous video में हमने डिस्कस किया था protected access modifier क्या होता है, विथ एग्जांपल हमने कवर किया था। अगर जहां आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो देख लो, very very important for the interview purpose, right. चलिए हम बात करते हैं default access modifier के बारे में। देखो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखा है, when no access modifier is specified for a class, method or data member, then it is called default access modifier by default. Clear है पॉइंट? आप ऐसे भी बोल सकते हो, देखो यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में लिखा है मैंने, if we don't specify any access modifier then it is treated as a default modifier. Clear है point? It is used to set the accessibility within the package. It means we cannot access its method or class for outside the package. Clear है point? अब जो सेम पैकेज के अंदर अगर जहाँ हम क्लास और मेथड है, आपका डेटा मेंबर है, ठीक है, अगर जहाँ हम कोई भी स्पेसिफाई नहीं किया access modifier तो वो default access modifier होता है, ठीक है ना, और उसको आउटसाइड दी पैकेज आप यूज नहीं कर सकते, मतलब एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है। हम विथ एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, कई बार इंटरव्यू में पूछा गया है, ठीक है, तो हम लोग प्रैक्टिकल करते हैं, प्रैक्टिकल समझते हैं। तो एक फाइल बना लेता हूँ मैं, फाइल का नेम दे दिया मैंने default dot Java, आप भी कुछ दे सकते हो फाइल का नेम, ठीक है, ऐसा नहीं कि सेम ही देना है। तो क्लास का नेम मैंने ले लिया डिफॉल्ट, ठीक है, कुछ भी ले सकते हो क्लास का नेम। Then main method, और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया int x equal to ten, and then एक मेथड डिक्लेयर कर देता हूँ। मेथड बना लिया मैंने ऐड नेम का, कुछ भी बना सकते हो मेथड, ठीक है। System dot out dot print L N, क्योंकि मैं यहाँ ए प्लस ए कर दूंगा, ठीक है ना, मैं क्या कर रहा हूँ ए प्लस ए, लेकिन हमने यहाँ पे एक्स लिया है वैल्यू, तो आपको यहाँ पे भी एक्स ही लेना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। तो एक्स में टेन है तो टेन प्लस टेन ट्वेंटी हो जाएगा। बेसिकली एडिशन हम परफॉर्म कर रहे हैं इस मेथड के अंदर, ठीक है ना। अब देखो मेथड और ये जो वेरिएबल है, ये डेटा मेंबर है और ये मेथड है। अब इन दोनों को देखो मैंने कोई public कुछ नहीं बताया, चाहे public protected या private कुछ नहीं बताया, तो ये default access modifier कहलाता है, ठीक है ना। By default it is treated as a default access default modifier. Clear है पॉइंट? चलिए अब इसको एक्सेस करने के लिए आपको ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा क्लास का। तो चलिए क्लास का हम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, d new equal to new and then default, ठीक है। देखो ऑब्जेक्ट बना लिए हम। अब यहाँ पे डी लिया है तो डी की जगह एबीसी कुछ भी ले सकते हो, ये तो यूजर डिफाइंड है, ठीक है ना। और ये क्लास का रेफरेंस वेरिएबल है, किस क्लास का, डिफॉल्ट क्लास, ठीक है। तो ये जो रेफरेंस वेरिएबल है इसकी हेल्प से इस मेथड को कॉल करेंगे हम लोग, तो डी डॉट ऐड, ठीक है। चलिए अब इसको कंपाइल करके देखते हैं हम लोग।
कमांड सीएमडी ओपन कर लिया और सीडी डेस्कटॉप पे चले जाता हूँ। मेरा डेस्कटॉप पे फोल्डर है और डेस्कटॉप पे भी Java नाम का फोल्डर है। Java फोल्डर में चले गया। देन Java सी फ़ाइल का नेम है default dot Java. Clear है? देखो कंपाइल्स फाइन देन क्लास का नेम है default. देखो टेन प्लस टेन ट्वेंटी आ गया ना। तो यहाँ पे आप सेम पैकेज के अंदर कर सकते हो इसको, ठीक है? ये है एग्जाम्पल वन, एग्जाम्पल टू। अगर जहाँ इसको हम क्या करेंगे, कोई और पैकेज के अंदर हम इसको डिफाइन कर देंगे और फिर एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो एरर आएगा, ठीक है ना। चलिए देखते हैं, इसको यहाँ से मैं कट कर लिया और एक फाइल बना लेता हूँ मैं यहाँ पे डेमो, इसको सेव कर लेता हूँ मैं डेमो डॉट Java, और इसको हम माई पैक के अंदर, एक Java नाम के फोल्डर में ही माई पैक है, मैं उसमें सेव कर लेता हूँ, ठीक है ना। सेव कर लिया। क्लास को मैं public बता देता हूँ, क्लास बना लिया मैंने यहाँ पे डेमो, एंड then ये चीजें हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। क्लियर है पॉइंट? ये जो है ना, इसी को बोलते हैं default access modifier. क्लियर है पॉइंट? यहाँ पे कोई भी स्पेसिफाई नहीं किया हम access modifier, तो ये क्या कहलाएगा, default access modifier. क्लियर है पॉइंट? डन। और ये किस पैकेज के अंदर है, मैं पैकेज बता देता हूँ, ये है आपका माई पैक के अंदर। क्लियर है पॉइंट? और इसको हम यहाँ पे एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं। देखो आउटसाइड दी पैकेज है, है ना। तो पहले तो इंपोर्ट कर लो आप, import my pack dot demo, ठीक है, सेमीकॉलन। देन आप यहाँ पे डेमो का ऑब्जेक्ट बना लो, demo D equal to new demo, चलिए। एंड देन ये जो डी है आपका रेफरेंस वेरिएबल, इसकी हेल्प से हम किसको ऐड मेथड जो इस पैकेज के अंदर है, है ना, और इस पैकेज के डेमो क्लास के अंदर है ये आपका मेथड जो कि default access modifier है। क्लियर है ना? तो इसको हम एक्सेस करना चाहते हैं इस पैकेज के अंदर जो आपका क्लास है default, ये दूसरे पैकेज के अंदर है, ये है Java फोल्डर के अंदर, ठीक है। चलिए देखते हैं कंपाइल करके आउटसाइड दी पैकेज ये एक्सेस होता है या नहीं। देखो यहाँ पे एरर आ रहा है, क्या बता रहा है भाई, add is not public in demo. Clear है, can not access from outside the package. Clear है पॉइंट? तो आउटसाइड दी पैकेज आप नहीं कर सकते। आई होप क्लियर है।
ठीक है, तो इसको भी यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, और जिसको ये चाहिए होगा आप बता देना मुझे। ये बेसिकली ये नोट्स है, आप अपना कमेंट सेक्शन में मेल आईडी शेयर कर देना, मैं नोट्स शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आज हमने डिस्कस किया default access modifier क्या होता है, विथ एग्जाम्पल हमने कवर किया, ठीक है। Very very important for the interview purpose. आप इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तभी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है ना। डन। चलिए आप इसको तब तक नोट करके प्रैक्टिकल करो एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.